झारखंड में कोरोना की नई वैक्सीन जैकोव डी भी कम वैक्सीनेशन वाले जिलों से होगी। इसकी शुरुआत सुई या सिरिंज की जगह इसे एप्लीकेटर के जरिए लगाया जाएगा। जल्द ही झारखंड में जायडस कैडिला की कोरोना वैक्सीन जैकोडी भी टीकाकरण अभियान में शामिल हो जाएगी। इस टीके का इस्तेमाल बच्चों के टीकाकरण के लिए होना है, लेकिन राज्य में इसे पहले 18 प्लस के ऊपर के लोगों को लगाने की तैयारी। यह वैक्सीन सिरिंज या सुई से नहीं बल्कि एप्लीकेटर के जरिए लगाई जाएगी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने झारखंड समेत देश के सात राज्यों में इसके इस्तेमाल की मंजूरी दी है। मंत्रालय ने राज्य में फार्माजेंट इंजेक्टर को लेकर एक सत्र आयोजित करने और वैक्सीनेटर की पहचान करने के लिए कहा ताकि उन्हें ट्रेनिंग दी जा सके। स्वास्थ्य विभाग के एक अधिकारी की माने तो प्रशिक्षण का यह कार्यक्रम लगभग पूरा कर लिया गया है। इसकी शुरुआत कम वैक्सीनेशन वाले जिलों से होगी। झारखंड में गरीबों पर कोरोना का कहर। डब्ल्यूएचओ और राज्य सरकार के अध्ययन के मुताबिक कोविड से मरने वाले 55 प्रतिशत लोग गरीबी रेखा से नीचे के। कोरोना की तीसरी लहर OMICRON की आशंका के बीच झारखंड में हैरान करने वाला एक खुलासा हुआ है। इसके मुताबिक यहां कोरोना से मरने वालों में आधे से अधिक या तो गरीबी रेखा से नीचे जीवन बसर करते थे या उनके पास आयुष्मान भारत के कार्ड नहीं थे। इतना ही नहीं, रिपोर्ट में कहा गया कि मरने वालों में छियासठ प्रतिशत अकुशल मजदूर थे। इस संबंध में राज्य में कोरोना से हुई मौतों पर विश्व स्वास्थ्य संगठन व राज्य सरकार की तरफ से अध्ययन किया गया था। इसके तहत कोरोना से मरने वालों की सामाजिक आर्थिक स्थिति का पता लगाने के लिए आईपीडीएस के साथ डब्ल्यूएचओ के प्रतिनिधियों ने राज्य के ग्यारह जिलों में अध्ययन किया है। इसमें पंद्रह सामाजिक आर्थिक मापदंडों पर किए गए अध्ययन की report national health mission Jharkhand की ओर से जारी की गई, जिसमें कई चौंकाने वाले तथ्य सामने आए हैं। झारखंड से धराई गाड़ियों की लुटेरी। लवली बैंक अधिकारी बन महंगे होटलों में ठहरती थी, हाईवे पर लिफ्ट मांगकर लूट लेती थी गाड़ियां, पटना से चलाती थी गिरोह। रांची पुलिस ने गाड़ियों की लूट करने वाले इंटर स्टेट गिरोह का पर्दाफाश किया। पुलिस के इस अभियान में इनकी सरगना लवली सिंह को भी गिरफ्तार कर लिया गया। वह पटना के पाटलिपुत्र थाना क्षेत्र के बोरिंग रोड स्थित इंद्रपुरी से गिरोह का संचालन कर रही थी। बैंक अधिकारी बन महंगे होटलों में ठहरती थी, यहीं अपने गिरोह के साथ सदस्यों के साथ मीटिंग भी करती थी। इतना ही नहीं, लवली सिंह हाईवे पर लिफ्ट मांगकर वाहनों के लूट को अंजाम देती थी। एक निर्धारित जगह पर उसके सदस्य पहले से ही खड़े रहते थे। उस जगह पर पहुंचते ही वह अपने सदस्यों की मदद से गाड़ी लूट लेती थी।
एमबीए में दाखिले के लिए यूनिवर्सिटी लेवल पर परीक्षा, कोरोना में अभिभावकों को खो चुके अभ्यर्थियों का शुल्क होगा माफ, वोकेशनल सेल ने लिया निर्णय। पश्चिमी सिंहभूम के चाईबासा स्थित कोल्हान यूनिवर्सिटी में सोमवार को वोकेशनल सेल की बैठक हुई। बैठक की अध्यक्षता कुलाधिपति डॉक्टर गंगाधर पंडा ने की। बैठक में तीन अहम निर्णय लिए गए। इसमें प्रवेश प्रक्रिया में बदलाव से लेकर विद्यार्थियों को शुल्क में छूट देने संबंधित निर्णय हुए। तय किया गया कि सत्र 2022 से एमबीए पाठ्यक्रम में दाखिले के लिए यूनिवर्सिटी लेवल पर परीक्षा का आयोजन होगा। इसे केयू मैट 2022 का नाम दिया गया है। विश्वविद्यालय के कॉलेजों में संचालित होने वाले एमबीए पाठ्यक्रम में दाखिला लेने के इच्छुक उम्मीदवारों को इस प्रवेश परीक्षा में कट ऑफ मार्क्स से अधिक अंक प्राप्त करना होगा। यह परीक्षा ओएमआर पर ली जाएगी। इसके लिए विश्वविद्यालय की तरफ से पूरी रूपरेखा जारी की जाएगी। मुखिया की इतनी सीटें पर चुनाव लड़ेगी महिलाएँ, सभी सीटें एसटी के लिए आरक्षित। झारखंड पंचायत चुनाव की तारीखों का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन पंचायत चुनाव की सुगबुगाहट के बीच तैयारी तेज हो गई। प्रशासनिक तैयारी जहां अंतिम चरण में है, वहीं प्रत्याशी भी अपने स्तर से जुट गए। खूंटी जिले में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में मुखिया की आधा सीटों पर महिलाएँ चुनाव लड़ेगी। इसके लिए आरक्षण रोस्टर जारी कर दिया गया। खूंटी जिले में मुखिया की सभी सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है। भाजपा का ट्रेनिंग सेशन संपन्न। डॉक्टर दिनेश उरांव बोले, कार्यकर्ताओं के व्यक्तित्व में निखार लाता है ऐसा आयोजन। झारखंड के लोहरदगा में भाजपा का तीन दिवसीय ट्रेनिंग सेशन सोमवार को संपन्न हुआ। इस ट्रेनिंग सेशन में चौदह विषयों पर चर्चा हुई। समापन सत्र में पूर्व विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर दिनेश उरांव ने कहा कि ट्रेनिंग क्लास कार्यकर्ताओं के व्यक्तित्व के विकास में सफल साबित होता है। साथ ही कार्यकर्ता अपने जीवन में अनुशंसा, समाज एवं राष्ट्र के प्रति कर्तव्यों को लेकर दृढ़ संकल्पित होते वहीं केंद्र और राज्य सरकार के विकास कार्यों में आ रहे अंतर की तुलना किया। चार से छह दिसंबर को लोहरदगा में आयोजित ट्रेनिंग क्लास के अंतिम दिन सोमवार को सत्र का आयोजन हुआ। पूर्व स्पीकर डॉक्टर उरांव ने कहा कि भाजपा की सरकारें में भी स्वर्गीय विकास को लेकर क्रमबद्ध तरीके से अंतिम व्यक्ति के उद्देश्यों की पूर्ति को शामिल करते हुए योजनाओं का निर्माण करती है। उदाहरण के नियमित केंद्र सरकार व झारखंड की पूर्व भाजपा सरकार द्वारा किए गए जन कल्याण योजनाएँ आज धरातल पर नजर आ रही हैं। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा किए गए कल्याणकारी कार्य योजनाओं के नाम करीब गरीब जनता के मुख पर है। इस वह इसलिए क्योंकि वो सही रूप में लाभान्वित हुए हैं। लाभुकों के हिस्से का निर्धारित राशि सीधे बैंकों के माध्यम से बगैर भ्रष्टाचार के पहुंच है। वहीं झारखंड में वर्तमान में विभिन्न प्रकार की समस्याओं से लोग गुजर रहे हैं। यही कारण अब यहाँ के लोग मौलिक अधिकारों से अछूते हो रहे हैं। जननी सुरक्षा योजना का हाल, देवघर की छह हजार उनचास महिलाओं का करीब तिरासी लाख बकाया, बारह हजार लाभुकों ने नहीं दिया आवेदन। संस्थागत प्रसव को बढ़ावा देने और जच्चा बच्चा की स्थिति में सुधार लाने के लिए केंद्र सरकार की ओर से जननी सुरक्षा योजना की शुरुआत की गई। इसके तहत प्रसव के बाद उनके स्वास्थ्य की देखभाल तथा जच्चा बच्चा को पर्याप्त पोषण के लिए शहरी क्षेत्र की महिलाओं को एक हजार रुपये तथा ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को चौदह सौ रुपये प्रोत्साहन राशि के रूप में उनके बैंक अकाउंट में दिया जाता है। लेकिन पिछले एक साल में देवघर में छह हजार उनचास महिलाओं को इस योजना का लाभ नहीं मिल रहा है। स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के अनुसार जिले में सत्रह हजार नौ सौ बयालीस महिलाओं को जननी सुरक्षा योजना का लाभ मिलना था। इसमें अब तक छह हजार उनचास महिलाओं ने विभिन्न अस्पताल में आवेदन। बीस सूत्री कार्यक्रम क्रियान्वयन समिति के अध्यक्षों के नाम पर लगी मुहर, पढ़िए किसी मंत्री को मिली कहाँ की कामना। झारखंड के विभिन्न जिलों के लिए बीस सूत्री कार्यक्रम क्रियान्वयन समिति के अध्यक्षों के नाम पर मुहर लग गई है। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार के मंत्रियों को राज्य के सभी जिलों के लिए जिलावार बीस सूत्री कार्यक्रम क्रियान्वयन समिति के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। इस संबंध में योजना एवं विकास विभाग की अधिसूचना जारी कर दी गई है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को रांची जिला बीस सूत्री क्रियाक्रम क्रियान्वयन समिति का अध्यक्ष बनाया गया। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार के मंत्रियों को जिला योजना समिति का अध्यक्ष अधिसूचना किया गया है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को रांची का अध्यक्ष बनाया गया। वहीं मंत्री आलमगीर आलम को साहिबगंज, गोड्डा व बोकारो के बीस सूत्री कार्यक्रम क्रियान्वयन समिति का अध्यक्ष बनाया गया। अन्य मंत्रियों को अन्य जिलों की कामना दी गई। सभी चौबीस जिलों के लिए मंत्रियों के नामित किया गया है।